पर दो खिलाडियों के बीच में वो खिलाडी ड्रॉप शॉट देने की कोशिश कर रहा था दिकते उनके लिए हुई अठारा दस का स्कोर लगता तो है कि लॉल्स जीच जाएंगे बहुत बढ़िया है यहाँ पे अपने को स्प्रेय ट्रांसफर देखने को मिला था लॉल्स की तरफ से दो प्लेयर तो हैसे वो आप लोगा यह उपसे बड़े और एकदम मसत होंगे तो आचुके है फिर से एक नीव वीडियो के साथ और वीडियो का टाइटल और थमनिल देखके आपको बता लगी गया होगा कि वीड कि अवरे लगता है निंजा इस बार सेफ रहेंगे क्योंकि मैंने डाइनमो चूस किया तो आपको तो रिजल पता ही नुआ तो आप क्या बोलना जाते है जो आप बोलते हुआ ही हमेशा हो जाता है येस बिलकुल मलब सिर्टीन बार आज तक बस तीन बार है अबस तीन बार इवेंट ही छे बार हुए थे तो पचास प्रतिशत में सही हूँ तो आई ये देखे हैं आपर ग्रिनेट्स का भी एक बहतरीन इस्तमाल दिखेंगा यहां पर सीरिसली गेलेंगे सब बिकोज सब को पता है कि 40 इस लिमिट पर जो पहले पोजएगा हो जीच जाएगा तो मे क्या लगता है भी फिलाल के लिए एडवंटेज अगर स्टार्ट में कोई लीड ले लेता है पाच पुइंट की भी तो क्या वो कनवर्ट कर देगा डैरेक्ट बहुत आसानी से कर सकते हैं पर जिस तरीके से मैंने देखा कि वहाँ पे ड्रॉप लूट किया गया है और सिंगल कंपाउंड में चले गए अब मैं यह सोच रहा हूं कि सामने वाला क्या ग्रनेट के लिए भी तयार होगा चले लॉल्स है जो उपर है बाकित तीन खिलाड़ी अंदर मौजूद है और रिशब डेंजर ये सब इस वक्रनेट के साथ तयार शायद उनको भी अंदाज हो चुका था कि यहां एक ही कंपाउंड के अंदर दो तीन खिलाड़ी है पर कुनाल वो थोड़ा ओफ एंगल पर जा चुके हैं और जैसे हमने पहले भी बात करिए गोल आपका 40 का है समय पे आपको थोड़ा दियान देनी की जरूरत है पांच चे दो का स्कोर खड़ा करने के बाद लॉल्स की टीम पीछे आ गई उनको पता चला कि वह अब एडवांटेज पर आ चुके हैं अभी से ही वह रुक के खेलना चाहते हैं बिल्कुल आगे गए नहीं वहां पर हाइडर की खिलाडियों को आगे पर आना पड़ा डाइनमो को आगे आना पड़ा था उससे थोड़ी दिक्कते हैं वहाँ जादा बढ़ गई पर कम सकम नौ पांच का स्कोर फिलाल के ठीक है एचकुली यहां पर मैटर बहुत करता है कि लीड अगर आप मैंटेन कर ले तो उस लीड को डिफेंड करना बहुत मैटर करता है अगर आप वहां पर अंदा गुस होगे तो उसमें आपको थोड़ी परिशानी हो सकते है यहां पर बहुत जादा हो भी जाती है जैसे अगर आप बहुत जादा कर रहे हो और आपको भी पता है कि सामने वहां आपके उपर आएगा ही आएगा पर इन सबके चकर में लॉल्स ने अभी तक बढ़िया खेला है आज के दिन पे एक बफर से वो शांदार खेलते वे नजर आएंगे पंदरा फनिशेस अलड़ी आज के लॉल्स के खाते में और डाइनमो आठ के साथ मौजूद है फाइनली डाइनमो वो भी उपर उठे इस बार तो उन्होंने डीपी निकाल दी है और मुदित सबसे ज़्यादा फनिशेस अभी ता कुनों ने निकाले अपनी टीम से डेंजर वो सबसे ज़्यादा फनिशेस के साथ चार निकाले गए डेंजर एक बफर से वो आगे बढ़े पी 90 का बढ़िया इस्तमाल किया पर दो खिलाडियों के बीच में वो खिलाडी ड्रॉप शॉट देने की कोशिश कर रहा था दिक्कते उनके लिए हुई 18-10 का स्कोर लगता तो है कि लॉल्स जीच जाएंगे के लिए ट्राइ करेंगे उतनी वो मिस्टेक्स करेंगे उन मिस्टेक्स का फाइदा उठाते हुए टीम लोल्स यहां पर इजी एक विक्तरी अपने नाम करेंगी तो बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है चाहें वो कुनाल हो संचित हो लोल्स हो सबका एम कुछ अलग ह प्रें पी 90 के साथ कि थोड़े फिनिश और एक्सरा निकाले जाएं पर समय पर आप थोड़ा ध्यान दीजिए डेंजर संचित को नोने डाउन किया 27-17 10 अंकों का फासला अभी भी है और डेंजर फसे थे पर सही समय पर दूसरी दिशा में जाने में उन्होंने कामियाबी ह पर अब भी फासला बड़ा है इसी चीज के में बात कर रहा है जो स्टाइज स्टाइटिंग की इनीशल लीड जो होती है उसको अगर आप अपने एडवांटेज में कर सके जो की लोल्स की टीम ने बखू भी किया है फिलाल के लिए अभी भी इवन दो वो दो तीन पॉइं तो एट पॉइंट बहुत मेंटर करेंगे बिकोज सिर्फ दस पॉइंट चीज है उनको आपे 40 के लिए पहुचने के लिए और सामने आले टीम को 16 पॉइंट मोर अभी चाहिएंगे 31-24 का स्कॉर रहेगा ट्राई हाइडरा की या फिर डाइनमो की टीम की तरफ से भी काफी टी की जारी है विकोज लीड को थोड़ा सा कम करने की बार-बार कोशिश की जारी है लेकिन वो लीड जो है अभी भी हमें साथ पॉइंट की देखने को नदर आएगी यहां पर प्लेयर का स्पॉन भी बहुत मैटर करता है अगर आप एक एरिया अपना अवर्ड करके रखते तो उस एरिया में एनिमी स्पॉन नहीं होएगा अपोजिट साइड वाले एरिया में ही स्पॉन होएगा एक बार मरने के बाद फिलाल के लिए हाँ पे लोल जो है इस मैच को अपने हाथ में कनवर्ट